हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम लोग आज पढ़ेंगे दिल्ली सल्तनत के बारे में, लेकिन दिल्ली सल्तनत में आज हम स्टार्ट करेंगे खिलजी वंश। ठीक है, खिलजी वंश पढ़ेंगे क्योंकि गुलाम वंश जो है वो मैंने कल के वीडियो में ख़त्म कर दिया था, पूरा गुलाम वंश खत्म हो गया है। आज हमें पढ़ना है खिलजी वंश। तो चलिए खिलजी वंश स्टार्ट करते हैं। पहले जान लेते हैं खिलजी वंश का समय कहाँ से कहाँ तक है। तो खिलजी वंश का जो टाइम है ये 1290 से लेकर के 1320 तक चलता है। ठीक है, 1290 से 1320 तक चलता है। ये पूरा का पूरा खिलजी वंश है। ठीक है, खिलजी वंश में कौन-कौन से शासक हुए तो उनको हम देख लेते हैं। खिलजी वंश में आपको मिलेंगे जलालुद्दीन, जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी, फिरोज शाह खिलजी। ठीक, दूसरे कौन मिलेंगे? दूसरे आपको मिलेंगे अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी। ये फिगर जो आप देख रहे हैं ये किसकी है? अलाउद्दीन खिलजी की है। ठीक, तीसरा आपको जो इसमें मिलेगा नाम कुतुबुद, कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, मुबारक खिलजी। फिर उमर खिलजी, उमर खिलजी। और लास्ट में जो हमें मिलते हैं उनका नाम है अलाउद्दीन खुसरो, अलाउद्दीन खुसरो खां। ठीक है, देखिए पूरा जब हम खिलजी वंश पढ़ते हैं ना तो खिलजी वंश में हमें इन लोगों को पढ़ना है, लेकिन हम पूरे को नहीं पढ़ेंगे। इसमें जो सबसे ज्यादा आपको इम्पोर्टेंट पढ़ना रहता है वो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में ही पढ़ना रहता है। ठीक है, ये अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ना रहता है। लेकिन फिरोज शाह खिलजी जो हैं वो इसके संस्थापक हैं, तो इनके बारे में भी हमें देखना होगा कि फिरोज शाह खिलजी कौन है। ठीक है, तो पहले हम बात करेंगे फिरोज शाह खिलजी के बारे में कि फिरोज शाह खिलजी कौन थे। ठीक है, देखिए जो फिरोज शाह खिलजी का टाइम होता है वो होता है 1290 से लेकर के 1296 तक। 1290 से 1296 होते हैं फिरोज शाह फिरोज शाह खिलजी, ये इनका समय होता है 1290 से बारह तक, ठीक है। फिरोज शाह खिलजी के बारे में आप लोग जानिए कि जब बलबन की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, बलबन की जब मृत्यु हो जाती है तो फिरोज शाह खिलजी दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। बलबन के टाइम पे ही जो दिल्ली की सत्ता रहती है उसमें जो खिलजी होते हैं, खिलजी को देखिए खलजी भी कहते हैं, खिलजी को क्या कहते हैं, खलजी भी कहते हैं, और ये सरदार होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, सरदार होते हैं। तो आप लोगों को हम बताए थे कि बलबन उन्हीं सरदारों में से था, ठीक है, बलबन उन्हीं सरदारों में से था। तो बलबन के टाइम पे क्या होता है कि जो तुर्क होते हैं, तुर्क जो होते हैं और साथ में जो कह सकते हैं कि सरदार होते हैं, इनके मध्य में एक तरीके से युद्ध शुरू हो जाता है, संघर्ष शुरू हो जाता है। इस संघर्ष में क्या होता है कि जो जो कह सकते हैं जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी होता है, ये जीत जाता है, ठीक है, और ये सुल्तान बनने में सफल हो जाता है, इसको सफलता हासिल हो जाती है। जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी जो है ये पहले एक स्थान से आया था और उसका नाम था खल्ज। क्या नाम था? खल्ज। खल्ज नामक स्थान से ये भारत आया था, नामक स्थान से, स्थान से भारत आया। तो ये खल्ज क्या था? देखिए जब हम देखते हैं, जब हम देखते हैं अफगान, ठीक है, अफगान देखते हैं तो अफगानिस्तान का उधर का एरिया जो होता है वहां पे जो गर्म स्थान थे, जो गर्म स्थान थे, जो मरुस्थल के स्थान थे, उनको खल्ज कहा जाता था। खल्ज का मतलब क्या होता है? खल्ज का मतलब होता है गर्म स्थान, ठीक है। तो इसी खल्ज से क्या हुआ, खलजी हुआ, और खलजी से क्या हो गया, खिलजी हो गया, ठीक है। तो फिरोज शाह खिलजी जो है वो कहाँ का निवासी था, अगर पूछे कहाँ से आया था तो ये खल्ज से आया था, और जो सरदार थे उन्हीं सरदारों में ये शामिल था। जब बलबन के टाइम पे तुर्क और सरदारों में एक तरीके से संघर्ष शुरू हुआ तो फिरोज शाह खिलजी ने बलबन की हत्या करके क्या किया, खिलजी वंश की स्थापना की, ठीक है। तो ये एक शॉर्टकट हो गया। इस टाइम पे क्या था कि जो फिरोज शाह खिलजी था ये इसके टाइम पे जब हम देखेंगे तो इसका एक भतीजा था, ठीक है। भतीजा कौन था? तो भतीजा इसका था अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। भतीजा कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अभी हम उसके बारे में बात करते हैं, पहले फिरोज शाह पूरा देख लेते हैं। तो फिरोज शाह खिलजी क्या था कि ये खिलजी वंश का संस्थापक था। क्या था? खिलजी वंश का संस्थापक था, ठीक है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि खिलजी वंश का संस्थापक कौन था तो पूरा नाम मिलेगा जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी, या आपसे संस्थापक पूछा जा सकता है, और या तो पूछा जा सकता है इस तरीके से घुमा करके कि खिलजी वंश का पहला शासक कौन था, तो फिरोज शाह खिलजी का नाम आप लोग याद रखेंगे, ठीक है।
दिल्ली सल्तनत पर यह पहला अफगानी राजवंश था, ठीक है। जो खिलजी वंश था ये कैसा राजवंश था? अफगानी राजवंश था। अफगानी राजवंश दिल्ली पर प्रथम, ठीक। देखिए अभी आप लोगों को हम बताए हैं कि जो फिरोज शाह खिलजी है वो कहाँ से आया था? खल्ज से आया था। और खल्ज कहाँ पड़ेगा? अफगान में पड़ेगा, ठीक है। तो जब अफगान के ये लोग थे तो इसलिए अफगानी राजवंश ये कहलाए, ठीक है। कैसे कहलाए? अफगानी राजवंश ये कहलाए। तो पूछा जा सकता है कि दिल्ली पर प्रथम अफगानी राजवंश किसने रखी थी, किसने नींव डाली? तो आप लोग याद रखेंगे फिरोज शाह खिलजी ने डाला था। और कौन सा वो वंश था? तो खिलजी वंश था, पहला अफगानी राजवंश दिल्ली पर, ठीक। फिरोज शाह खिलजी का जो कह सकते हैं कि इसका राज्याभिषेक हुआ, तो इसका राज्याभिषेक हुआ था, राज्याभिषेक इसका हुआ था किलखोरी में। कहाँ पर? किलखरी, किलोखरी में, ठीक है, किलोखरी में हुआ था। किलोखरी में कब हुआ था? तो 1290 में इसका राज्याभिषेक हुआ था। 1290 में किलखरी में इसका राज्याभिषेक हुआ था। और बाद में, बाद में जो इसका कह सकते हैं कि जो भतीजा होता है, ठीक है, जो जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी का भतीजा होता है वो उसकी हत्या कर देता है। तो जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी की हत्या उसके भतीजे, उसके भतीजे क्या नाम बताया आप लोगों को? अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी कर देता है, कर देता है। सुल्तान का जो भतीजा रहता है अलाउद्दीन खिलजी, वो कड़ा एवं अवध का क्या रहता है? इक्तादार रहता है और रक्षा मंत्री भी रहता है। तो देवगिरी पर आक्रमण करता है वो, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है? देवगिरी पर आक्रमण करता है, देवगिरी पर आक्रमण करता है। तो जब आक्रमण करता है तो वो जीत जाता है, ठीक है। क्या करता है? देवगिरी पर आक्रमण करके वो जीत जाता है, बहुत सारे धन उसे मिल जाते हैं, ठीक। तो इसी अभियान को जीत जब जाता है अलाउद्दीन खिलजी, तो फिरोज शाह खिलजी उससे मिलने आता है। अलाउद्दीन से खिलजी से वो देवगिरी मिलने आता है और इसी टाइम पे अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है? फिरोज शाह खिलजी की हत्या कर देता है। और इसके बाद जो खिलजी वंश होगा, खिलजी वंश का जो अगला शासक होगा, ठीक है, अगला शासक जो होगा वो कौन होगा? अलाउद्दीन खिलजी होगा। तो आप ये पॉइंट नोट डाउन कर सकते हैं। फिरोज शाह की हत्या करके, फिरोज शाह की हत्या करके अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर बैठता है, दिल्ली की गद्दी पर बैठता है, ठीक है। कुछ और पॉइंट्स हम देख लेते हैं जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी के बारे में कि फिरोज शाह के समय जो होता है वो एक मंगोल नेता होते हैं अब्दुल्ला, ठीक है। तो अब्दुल्ला का आक्रमण होता है, ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। फिरोज शाह खिलजी के समय में मंगोल नेता अब्दुल्ला का आक्रमण होता है, अब्दुल्ला का आक्रमण होता है, ठीक है। अब्दुल्ला का आक्रमण होता है और इन्हीं को जो मंगोल होते हैं, इन मंगोल जो होते हैं ये कहलाते हैं नवीन मुसलमान। क्या कहलाते हैं? नवीन मुसलमान कहलाते हैं, नवीन मुसलमान। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि जब हम आपको पढ़ाएंगे मंगोलों के बारे में ना, तो आपको पता चलेगा कि जब मंगोल भारत पे आक्रमण करते हैं तो बहुत सारे मंगोल भारत में ही रुक जाते हैं, ठीक है। और वो भारत में रुक करके इस्लाम धर्म को मानना शुरू कर देते हैं, इसीलिए वो क्या कहलाते हैं? नवीन मुसलमान कहलाते हैं। तो <clears throat> जहां भी कहीं आपको नवीन मुसलमानों के बारे में देखने के लिए मिलेगा तो आप लोग याद रखेंगे कि नवीन मुसलमान का कहने का क्या मतलब होता है कि नवीन मुल-, मुसलमान पहले क्या थे? पहले वो मंगोल थे, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक। एक बार इस क्लास को हम फिर से रिवीजन कर लेते हैं, पूरा का पूरा एक विजिट में कर लेते हैं, एक बार देख लेते हैं। देखिए, जब हम देखते हैं पूरा खिलजी वंश, तो खिलजी वंश में बताएं आप लोगों को कि खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? फिरोज शाह खिलजी, ठीक है। फिरोज शाह खिलजी क्या रहता है? इसका संस्थापक रहता है। इसके बाद जो इसमें महान शासक आएगा, महान शासक कौन होगा? तो महान शासक होगा अलाउद्दीन खिलजी। महान शासक कौन होगा? अलाउद्दीन खिलजी होगा। इसके बाद कुतुब, देखिए यहाँ पे कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, उमर खिलजी से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे अं-, आपका अंतिम जो शासक मिलेगा, सबसे लास्ट में जो शासक मिलेगा वो कौन शासक रहेगा? अलाउद्दीन खुसरो खां, ठीक है। देखिए यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, अलाउद्दीन अलाउद्दीन आपको दो बार नाम मिल रहा है, ठीक है। एक महान शासक में मिल रहा है, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी इसका पूरा नाम है, और यहाँ पे हम देखते हैं तो इसका नाम होता है अलाउद्दीन खुसरो खां, ठीक है। तो ये पूरा सीक्वेंस हो गया। ये खिलजी वंश का 1290 से लेकर के बार, 1320 तक का ये पूरा समय होता है खिलजी वंश का।
ठीक, जिसमें हम लोगों ने पहला क्या पढ़ा, फिरोज शाह खिलजी। तो फिरोज शाह खिलजी का समय हम लोगों ने पढ़ा 1290 से बारह सौ छियानवे, चार साल तो सॉरी छह साल तो ये रेस्ट किए हैं यहाँ पे दिल्ली सल्तनत में। तो इनको खिलजी वंश का संस्थापक माना जाता है। फिरोज शाह खिलजी कहाँ से आए थे? ये आए थे खलज से। कहाँ से आए थे? खलज से आए थे। खलज कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है अफगान में, ठीक है। और खलज का मतलब क्या होता है? तो खर्ज का अर्थ होता है गर्म स्थान, ठीक है। खल्ज का क्या मतलब होता है? गर्म स्थान होता है। जब दिल्ली सल्तनत में, जब हम गुलाम वंश पढ़ रहे थे तो बलबन में, यानी कि जो तुर्क थे, तुर्कों में और सरदारों में क्या हो गया, एक तरीके से झगड़ा स्टार्ट हो गया, ठीक है, एक तरह से संघर्ष स्टार्ट हो गया। उस संघर्ष में कौन जीतता है? तो उस संघर्ष में जीतते हैं फिरोज शाह खिलजी, ठीक है। फिरोज शाह खिलजी जीत जाते हैं और उन्होंने दिल्ली पर पहला अफगान राजवंश का स्थापना किया, ठीक है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि दिल्ली सल्तनत पर पहला अफगान राजवंश स्थापित करने का श्रेय किसे जाता है, तो फिरोज शाह खिलजी को जाता है। उस राजवंश का नाम क्या था? तो खिलजी वंश था, ठीक है। बाद में फिरोज शाह खिलजी का राज्याभिषेक होता है और राज्याभिषेक कहाँ होता है? किलोखरी में होता है, 1290 में होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी की हत्या कौन कर देता है? तो उनके भतीजे होते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, जलालुद्दीन फिरोज शाह की हत्या कर दी और उसके बाद वो गद्दी पर बैठ जाता है अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। और इसी के टाइम पे फिरोज शाह खिलजी के समय पे ही मंगोलों का जो आक्रमण होता है, उसके जो नेता होते हैं अब्दुल्ला होते हैं, ठीक है। और इन्हीं मंगोलों को क्या कहा जाता है? इन्हीं मंगोलों को नवीन मुसलमान भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नवीन मुसलमान कहा जाता है, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से पूरा का पूरा हम लोगों ने अल, जो अलाउद्दीन खिलजी के कह सकते हैं एक तरीके से, देखिए ये भतीजा भी था अलाउद्दीन खिलजी जो है वो फिरोज शाह खिलजी का भतीजा भी था और दामाद भी था। तो अपने ससुर जी की हत्या कर दी अलाउद्दीन खिलजी ने। देखिए ये पूरा मैप है जहाँ पे ये हमें दर्शाता है कि खिलजी वंश का राज्य कहाँ से कहाँ तक चलेगा, ठीक है। ये पूरा का पूरा जब हम देखते हैं भारत का पूरा उत्तर भारत और साथ में अफगानिस्तान पाकिस्तान वाला एरिया भी किसके हिस्से में था, खिलजी वंश के शासन में था, ठीक है। तो ये सारी चीजें खिलजी वंश का कहाँ से कहाँ तक विस्तार था और अलाउद्दीन खिलजी कौन था, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी कौन था, तो ये सारी चीज हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। लेकिन उसके पहले हम बात कर लेते हैं अपने एप्लीकेशन के बारे में, ठीक है। आप लोग को बताया गया है कि जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसी के नाम पे आपको प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे देखिए यहाँ पे आप साइड में लोगो देख रहे होंगे, प्ले स्टोर पे आपको ये ऐप मिल जाएगा, आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उस ऐप के ऊपर आपको DELED फोर्थ सेमेस्टर के, DELED फोर्थ सेमेस्टर के मैथ और एसएसटी, ठीक है, मैथ और एसएसटी के कॉम्बो कोर्स, और आप अगर चाहें तो इनको अलग-अलग भी ले सकते हैं, ठीक है, खुद को इनरोल कर सकते हैं वहाँ पे जा करके।
आपको अगर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए होगा तो आप जब इस ऐप को डाउनलोड करेंगे ना तो वहाँ पे आपको एक मैसेज जाएगा जिसके माध्यम से आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, ठीक। और कोई भी प्रॉब्लम होने पे आप हमको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज़, जितने हमारे यूट्यूब पे क्लास चलते हैं, ठीक है, जितने हमारे यूट्यूब के क्लास चलते हैं वो सारे क्लासेस के आपको पीडीएफ, ठीक है, पीडीएफ प्लस साथ में साथ में और आपको क्या मिल जाएगा, जो हमारे DELED के क्लासेस हैं, ठीक है, DELED के सेमेस्टर हैं, उस सेमेस्टर से रिलेटेड सारे बुक्स आपको मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे, TET और CTET के भी आपको पेपर मिल जाएंगे। ये सारे पेपर आपको सॉल्व फॉर्म में मिलेंगे, ठीक है, सॉल्व फॉर्म में मिलेंगे। आप चाहें तो आप जाकर के वहाँ पे विजिट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो हम हमने आपको बताया, पीडीएफ और बुक्स वगैरह, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। आप इनको आराम से डाउनलोड करके आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपको एक काम करना है, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करेंगे, ठीक है, अपने फ्रेंड्स में शेयर करेंगे, और अगर आप चैनल पे नए होंगे तो आप इसको सब्सक्राइब करेंगे। साथ ही साथ जब आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको हमारा टेलीग्राम चैनल का टेलीग्राम चैनल का आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, तो आप जा करके वहाँ से भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि एमसीक्यूज जो होते हैं कुछ वहाँ पे भी डाले जाते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।